हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका FiZiKs Academy में। दोस्तों आज हम लोग पढ़ने वाले Compton Effect के बारे में। Compton Effect एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट है और IIT-JAM में इसके क्वेश्चन लगातार आते ही जा रहे हैं और आगे भी आएंगे। तो ये एक बोल सकते हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो चलिए शुरू करते हैं कि Compton Effect आखिर होता क्या है। Compton Effect, ये Compton Effect सन 1923 में किसी कॉम्पटन नाम के एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने डिस्कवर किया था। बेसिकली ये Compton Effect होता क्या है, जो Compton Effect है ना, वो जो ये पार्टिकल नेचर है ना एक्सरे रेडिएशंस का, एक्सरे रेडिएशन या बोल दीजिए ईएम वेव्स का जो पार्टिकल नेचर है वो प्रूव करता है। जैसे कि हम लोगों ने आ, आ, आप लोगों ने देखा ही होगा कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या करता है, पार्टिकल नेचर जो एक्सरे ये रेडिएशन है वो प्रूव करता है। तो हम लोग ये बता सकते हैं कि this experiment this experiment proves the particle nature of X-ray photons. मतलब ये फोटॉन्स क्या है, जो ये लाइट होते हैं उसके स्मॉल स्मॉल पार्टिकल, जैसे कि हम लोगों को पता है प्लांक्स का जो हाइपोथेसिस था उसके बेसिस पे हम लोगों ने बोला था कि लाइट है वो कंटिन्यूस नहीं है, डिस्क्रीट फॉर्म में, और डिस्क्रीट फॉर्म को हम लोगों ने बोला था ये छोटे छोटे जो ये पार्टिकल्स होते हैं उनको बोलते हैं फोटॉन्स। तो ये क्या करता है, पार्टिकल एस्पेक्ट ऑफ रेडिएशन, मतलब जो रेडिएशन का है उसका पार्टिकल नेचर दिखाता है। तो अब देखते हैं Compton Effect होता क्या है। Compton Effect में क्या होता है कि एक्सरे रेडिएशन एक ग्रेफाइट ब्लॉक होता है या कोई भी मटेरियल बोल दीजिए, क्योंकि जो ये रेडिएशन गिरेगा और जो इसमें जो प्रोसेस होता है वो है ना मटेरियल पे डिपेंड नहीं करता। तो हम लोग यहाँ पे जो कॉम्पटन ने किया था उसमें क्या किया था, उन्हों, उन्होंने है ना एक्स एक्सरे रेडिएशन को ये ग्रेफाइट ब्लॉक के ऊपर डाला, तो हम लोग भी वही लेके अभी चलेंगे। तो उसमें क्या था, एक्सरे रेडिएशन एक ग्रेफाइट ब्लॉक पे गिरती है, जो रेडिएशन है वो स्कैटर होती है दूसरे डायरेक्शन में, कुछ एंगल बना के स्कैटर होती है। तो जो जो स्कैटर एंगल स्कैटर रेडिएशन है उसमें क्या होता है कि उसमें वेवलेंथ का चेंज हो जाता है, और उस वेवलेंथ को हम लोग बोलते हैं डेल्टा लैम्डा। मान लीजिए कोई जो इंसिडेंट वेवलेंथ है उसको लैम्डा, और जो जो चेंज हुआ वेवलेंथ उसको हम लोग बोलते हैं लैम्डा डैश। इन दोनों का जो डिफरेंस होता है उसको बोलते हैं डेल्टा लैम्डा, और इसी को हम लोग बोलते हैं Compton Shift.
Compton Shift मतलब वेवलेंथ में कितना चेंज हुआ उसको बोलते हैं Compton Shift. तो चलिए देख लेते हैं कि ये एक्सपेरिमेंट आखिर है क्या, इसका पूरा डेरिवेशन करेंगे Compton Shift का। ये एक मैथमेटिकल फार्मूला और पूरा डेरिवेशन तो आपके सिलेबस में मतलब IIT-JAM में तो ऐसे कुछ काम नहीं आएगा, तो आपको पता होना चाहिए कि कैसे क्या चीज़ें हो रही है। तो चलिए शुरू करते हैं। मान लीजिए यहाँ पे कुछ एक मटेरियल रखा है जिसको हम लोग ग्रेफाइट का मान लेते हैं। तो यहाँ पे ऐसे कुछ पड़ा है, यहाँ पे मान लीजिए कोई मटेरियल है। अब यहाँ से एक्सरे रेडिएशन आ रही है, यहाँ से एक्सरे रेडिएशन आ रही है, इस मटेरियल पे गिरी। यहाँ से जो एक्सरे रेडिएशन है तो फोटोन का स्कैटरिंग, जो फोटोन है उसका स्कैटरिंग इस डायरेक्शन में हुआ। मान लीजिए इस डायरेक्शन में ये हमारा फोटोन आ गया, फोटोन। और ये मटेरियल है तो इसके अंदर क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन होंगे। और इसके अंदर हम लोग मान लें, मान के चल रहे हैं कि ये क्या अंदर है, फ्री इलेक्ट्रॉन है। और फ्री इलेक्ट्रॉन मतलब कैसे, तो जो ये एक्सरे रेडिएशन है, ये जो एक्सरे रेडिएशन है उसकी एनर्जी बहुत ज़्यादा है इसकी बाइंडिंग एनर्जी से। उस, उस संदर्भ में हम लोग बोल रहे हैं कि ये जो इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन है वो कैसे है, फ्री इलेक्ट्रॉन है, क्योंकि एक्सरे रेडिएशन की जो ये एनर्जी होगी, इसकी एनर्जी हम लोग क्या कर सकते हैं, E is equals to H mu. तो जो एनर्जी होगी, जो इसके बाइंडिंग एनर्जी होती है इलेक्ट्रॉन की, तो उससे ज़्यादा है। तो हम लोग ये बोल रहे हैं कि जो इलेक्ट्रॉन है वो क्या है, फ्री है। तो जो इलेक्ट्रॉन का जो स्कैटरिंग हुआ वो इस साइड हुआ। जो इलेक्ट्रॉन है क्योंकि ये फोटोन है उसके साथ टकराएगा तो इलेक्ट्रॉन को इस डायरेक्शन में जाने दिया और फोटोन इस डायरेक्शन में चला गया। और जो ये जो ओरिजिनल डायरेक्शन है एक्सरे रेडिएशन का, ये जो ओरिजिनल डायरेक्शन है एक्सरे रेडिएशन का, उसको हम लोग ऐसे बता देते हैं और इसको कहते हैं line of impact, line of impact, इसको बोलते हैं लाइन ऑफ इम्पैक्ट। तो यहाँ पे हमारा क्या है, यहाँ पे हमारा इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पे फोटोन है। हम लोग जो ये इलेक्ट्रॉन है उसकी एनर्जी हम लोग मान लेते हैं, उसकी एनर्जी है इतनी, और जो उसका मोमेंटम है वो हम लोग मान लेते हैं इतना। ये इसकी एनर्जी और मोमेंटम हुआ। जो इंसिडेंट ये हमारा एक्सरे रेडिएशन है उसकी एनर्जी हम लोगों ने मान ली E is equals to H mu. और जो ये स्कैटर्ड हुआ, जो इस डायरेक्शन में स्कैटर्ड है, स्कैटर फोटोन का हम लोग एनर्जी मान लेते हैं E is equal E dash is equals to H mu dash, और इसका जो मोमेंटम है वो हम लोग मान लेते हैं पी डैश, और इसका इंसिडेंट जो एक्सरे रेडिएशन है उसका मोमेंटम हम लोग मान लेते हैं पी। तो ये पूरा ऐसे एक एक्सपेरिमेंटल सेटअप जैसे आप लोग देख सकते हैं। और जो हाँ, ये जो एंगल बना रहा है लाइन ऑफ इम्पैक्ट के साथ जो स्कैटर्ड फोटोन है उसको हम लोग मान लेते हैं थीटा, और इसको बोलते हैं स्कैटरिंग, स्कैटरिंग एंगल, इस डायरेक्शन में फोटोन का स्कैटरिंग हो रहा है। तो यहाँ पे हम लोग क्या सर्टेन कुछ अजम्पशन करने पड़ेंगे तभी ये पूरा हम लोग ऐसे प्रूव कर सकते हैं, क्योंकि कोई भी आप फिजिक्स में ले लीजिए, अगर कुछ डेरिवेशन करना है, कुछ एक्सपेरिमेंट को प्रूव करना है मैथमेटिकली, तो हमको कुछ अजम्पशन करने पड़ते हैं तभी हम लोग प्रूव कर सकते हैं। तो वो इसमें कॉम्पटन ने दो अजम्पशन किए थे, वो हम लोग देख लेते हैं कि दो अजम्पशन क्या है। Assumption made by the Compton, assumptions. पहला अजम्पशन जो कॉम्पटन ने किया था वो क्या था, तो जो ये इलेक्ट्रॉन और जो ये फोटोन का कोलिजन हो रहा है वो उन्होंने माना था कैसा है, इलास्टिक है, इलास्टिक कोलिजन, इलास्टिक कोलिजन किन दोनों के बीच में, फोटोन, ये फोटोन और जो इलेक्ट्रॉन है इन दोनों के बीच में जो कोलिजन हो रहा है उसको कैसा माना हम लोगों ने, इलास्टिक। आपको पता है ये इलेवेंथ क्लास का ये तो कॉन्सेप्ट है कि इलास्टिक कोलिजन होगा तो वो दो चीज़ें कंजर्व होती है, वो हम आगे देखेंगे। और दूसरा जो अजम्पशन किया था वो था कि जो इलेक्ट्रॉन है वो, जो कि मैंने बता ही दिया, जो इलेक्ट्रॉन है वो कैसा है, फ्री इलेक्ट्रॉन है, electron is free and at rest. Electron कैसा है, रेस्ट पे। अगर इलेक्ट्रॉन रेस्ट पे है, यहाँ पे हम लोग बोल रहे हैं कि इलेक्ट्रॉन क्या है, रेस्ट पे, तो उसकी रेस्ट मास एनर्जी कितनी हो जाएगी, E zero is equals to H M naught C square. ये तो होगी, इलेक्ट्रॉन अगर रेस्ट पे है तो उसका रेस्ट मास एनर्जी कितना होगा, एम नॉट सी स्क्वायर, क्योंकि उसका रेस्ट मास हम लोग बोल रहे हैं एम नॉट, तो उसकी एनर्जी कितना हो गया, एम नॉट सी स्क्वायर। तो ये अजम्पशन कॉम्पटन ने किए थे। तो अब चलिए देख लेते हैं एक एक अजम्पशन को हम लोग को यूज करेंगे इस डेरिवेशन को प्रूव करने में। तो चलिए वो देख लेते हैं हम डेरिवेशन। सबसे पहला हम लोग क्या हम लोगों ने क्या अजम्पशन किया था, सबसे पहला कि इलास्टिक कोलिजन है, इलास्टिक कोलिजन। अब इलास्टिक कोलिजन है तो दो चीजें कंजर्व होती है, सबसे पहला मोमेंटम और दूसरा एनर्जी। ये दो चीजें इलास्टिक कोलिजन होता है तब कंजर्व होती है। तो हम लोग एक बाय वन बाय वन इसको यूज करेंगे और जो दोनों का कंजर्वेशन है वो हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले मोमेंटम का conservation, conservation of momentum, conservation of momentum. जो हमारा इंसिडेंट फोटोन है उसका हम लोगों ने मोमेंटम क्या माना था, पी। और जो आफ्टर कोलिजन, जो आफ्टर कोलिजन का जो हम लोगों ने पिक्चर देखा था, मैं आपको पीछे एक बार दिखाता हूँ। जो इतना पिक्चर है ना, मैं ऐसे डिवाइड ही कर देता हूँ। ये इतना जो इस साइड का जो है लेफ्ट हैंड साइड, वो जो पिक्चर है पूरा वो है बिफोर कोलिजन का, और ये जो इतना है वो है आफ्टर कोलिजन। ये पूरा ऐसे पिक्चर है। तो जो फोट-, इंसिडेंट फोटोन है उसका मोमेंटम हम लोगों ने माना था पी, और जो आफ्टर कोलिजन जो चीज़ें हो रही है इसमें हम लोगों ने जो, अ, फोटोन, अ, फोटोन का है उसका हम लोगों ने मोमेंटम माना था P dash, P dash plus जो इलेक्ट्रॉन का मोमेंटम है वो है पी ई। तो ये मोमेंटम का कंजर्वेशन हुआ। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एक बार, ये है इंसिडेंट फोटोन, ये कौन सा है, स्कैटर्ड, जो स्कैटर्ड हुआ, स्कैटर्ड फोटोन, और ये क्या है, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन। इस इलेक्ट्रॉन को रिकॉइल्ड इलेक्ट्रॉन कहते हैं। फिर भी, अ, इसको जो मतलब जो लाइन ऑफ इम्पैक्ट के साथ जो इलेक्ट्रॉन, अ, एंगल बनाता है उसको, अ, कभी-कभी एंगल ऑफ रिकॉइलिंग भी कह देते हैं। इसको मान लेते हैं चलो हम फाइव, इसको बोलते हैं एंगल ऑफ रिकॉइलिंग, और जो इलेक्ट्रॉन है उसको भी बोलते हैं रिकॉइलिंग इलेक्ट्रॉन। तो इतनी चीज़ें हो गई। मोमेंटम हम लोगों ने देख लिया, अ, जो इंसिडेंट मोमेंटम है वो किसके इक्वल है, P dash plus P E. अब हम लोगों को, अ, मान लीजिए हम, अ, पी ई को सब्जेक्ट बना दें तो कैसे लिख सकते हैं, P E is equals to P minus P dash, ये हो जाएगा। अब ये मोमेंटम क्या है, वेक्टर्स है, और इनको ऐड और सब्ट्रैक्ट करना है तो हम लोगों को क्या यूज करना पड़ेगा, वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन। अगर इनको हमको ऐड और सब्ट्रैक्ट करना है तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन और एडिशन और सब्ट्रैक्शन, ये हम लोगों को यूज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या है, सब्ट्रैक्शन है, तो कैसे करेंगे, क्या है, P E is equals to P minus P dash. अब इन, अ, इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, under root P square plus P dash square, ये वेक्टर है, प्लस माइनस, सॉरी माइनस होगा, minus minus two P P dash cos theta, ये क्या होगा, पी ई, ये पूरा ऐसे होगा। अब हम लोग क्या करें, स्क्वायर रूट को हटाने के लिए दोनों साइड स्क्वायर कर लेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, तो स्क्वायर Is equals to P square plus P dash square minus two P E dash cos theta, ये हो जाएगा। अब आपको पता है कि एनर्जी और मोमेंटम के बीच में रिलेशन क्या है, E is equals to होता है पी सी। अगर हम मोमेंटम की वैल्यू निकालें तो क्या हो जाएगा, P is equals to E by C. और जो ये एनर्जी होता है, सॉरी एनर्जी और मोमेंटम के बीच में relation E is equals to P C और, अ, पी इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, P is equals to E by C. और ई की वैल्यू क्या होती है, H mu by C, H mu by C. तो हम कैसे लिख सकते हैं इसको? अब क्या एच, अ, म्यू, म्यू तो, अ, जो म्यू होगा इंसिडेंट के लिए अलग होगा, स्कैटर के लिए होगा अलग होगा। तो हम इसमें कॉमन क्या है, ये कांस्टेंट है एच और ये सी भी कांस्टेंट है, तो उसको हम लोग बाहर ले सकते हैं इसके ब्रैकेट के। तो उसको हम लोग लिखेंगे एच स्क्वायर सी स्क्वायर और यहाँ पे ब्रैकेट में होगा mu square plus mu dash square minus two mu mu dash cos theta, और ये किसके इक्वल होगा, पी ई स्क्वायर के। ये वैल्यू हम अभी ब्रैकेट कर रहे हैं, इसकी, इसकी ज़रूरत हमें आगे की आगे डेरिवेशन करेंगे उसमें ज़रूरत पड़ेगी। अब देख लेते हैं conservation of energy. Conservation of energy, तो एनर्जी कंजर्वेशन में हम लोग क्या देखेंगे, तो सबसे पहले तो, अ, बिफोर कोलिजन वाला पिक्चर देख लेते हैं, उसमें क्या क्या है। उसमें हम लोग के पास एक फोटोन है, उसकी एनर्जी कितनी है, एच न्यू, और क्या है, इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन एट रेस्ट है, तो इलेक्ट्रॉन एट रेस्ट का हम लोगों ने एनर्जी देखा था, उसको हम लोगों ने क्या था, E zero is equals to M naught C square, या एम ई बोल दो। इलेक्ट्रॉन का मास हम लोगों को मास तो सेम ही रहेगा बिफोर द कोलिजन और आफ्टर द कोलिजन, तो इसको हम लोग लिखते हैं एम ई स्क्वायर। अब जो आफ्टर द कोलिजन होगा, आफ्टर द कोलिजन जो पिक्चर क्या होगा, जो, अ, फोटोन है उसका हम लोगों ने एनर्जी लिया था, स्कैटर फोटोन उसका लिया था हम लोगों ने energy E dash is equals to H mu dash, और जो उसका इलेक्ट्रॉन है वो अब रिलेटिविस्टिक नेचर आ जाएगा, तो उसको हम लोग लिख सकते हैं उसका energy E E is equals to under root P E square C square plus M E square C to the power four. ये क्या है, रिलेटिविस्टिक, रिलेटिविस्टिक एनर्जी है इलेक्ट्रॉन की। अगर नहीं पता तो ये पता कर लीजिए कि, अ, रिलेटिविस्टिक एनर्जी क्या होती है। तो हम अगर ये पी ई की जगह जो हमारे ये पी ई है, जो हमारे ये पी ई है उसकी जगह हम लोग ये रख सकते हैं, हाँ रख सकते हैं, क्योंकि पी ई स्क्वायर है तो डायरेक्ट वैल्यू रख दीजिए। तो हमारा जो इलेक्ट्रॉन का एनर्जी हो जाएगा आफ्टर द कोलिजन वो क्या होगा, हम लोग अंदर वैल्यू रख दें, अगर हम लोग ये वाला अंदर वैल्यू रख दें तो क्या हो जाएगा, Under root mu square plus mu dash square minus two mu mu dash cos theta plus m e square c to the power four divided by h square. ये होगा ई ई, जो इलेक्ट्रॉन का जो एनर्जी होगा आफ्टर द कोलिजन वो इतना होगा। हमने क्या किया, जो यहाँ पे हम लोगों को कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम से जो पी की वैल्यू मिली वो हम लोगों ने यहाँ पे रख दी, वो हम लोगों ने यहाँ पे रख दी। ये सी स्क्वायर से सी स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा और जो हमारा बाहर ही हम लोगों ने देखा h square, h square by c square, तो सी स्क्वायर से सी स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा और एच बाहर आ जाएगा, और एच बाहर आ जाएगा, वो इससे मल्टीप्लाई हो रहा है, यहाँ पे एच है नहीं तो ये इसके साथ डिवाइड हो जाएगा एच स्क्वायर क्योंकि अंडर रूट है। अब देख लेते हैं पूरा कंजर्वेशन। तो सबसे पहले E is equal E plus E naught क्या है, ये rest mass energy of the electron is equal to E dash plus E E, ये जो हमारा स्कैटर्ड फोटोन और ये हमारा रिकॉइलिंग इलेक्ट्रॉन, तो इसको हम लोग सबकी वैल्यू डाल लेते हैं तो वो हो जाएगा हमारा जो इंसिडेंट एक्सरे रेडिएशन उसका एनर्जी हम लोगों का क्या था एच म्यू प्लस फिर और जो हमारा इलेक्ट्रॉन एट रेस्ट उसकी एनर्जी हम लोगों ने दिया था H, sorry M E C square is equals to H mu mu dash, H mu dash ये क्या है हमारा जो हमारा स्कैटर्ड फोटोन है उसका एनर्जी है एच म्यू डैश प्लस हमारा जो ई ई हम लोगों ने यहाँ पे निकाला ई ऑफ ई जो हमारा ये क्या है relativistic energy of the electron वो लिख देंगे, वो हो जाएगा H mu sorry H under root mu square plus mu dash square minus two mu mu dash cos theta ये हो जाएगा, और plus M E square C to power four divided by H square ये है हो जाएगा हमारा इलेक्ट्रॉन का रिलेटिविस्टिक एनर्जी। अब ये क्या करें हम लोग इस एच को, एच म्यू को इस साइड ले जाएं, इस एच म्यू को इस साइड ले जाएं, हाँ ले जा सकते हैं क्योंकि प्लस में है, तो ये हो जाएगा एच म्यू, हाँ इसको डायरेक्ट कॉमन ही ले लें यहाँ से, mu minus mu dash plus M E square M E C square is equals to H under root mu square plus mu dash square minus two mu mu dash cos theta plus M E square C to the power four H square, ये पूरा अंडर रूट में। अब ये जो एच है अगर इसके साथ हम लोग इस साइड ले जाएं तो ये एच एच कैंसिल हो जाएगा और इसके अंडर इसके नीचे आ जाएगा एच, तो वो देखो वो कर लेते हैं हम लोग, एक, एक और स्टेप लिख लेते हैं इसमें। उसके बाद स्क्वायरिंग बोथ साइड करके हम लोग रूट हटा देंगे, फिर इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो उससे हमें डेल्टा जो लैम्डा है जो हमारा Compton Shift है वो हमें मिल जाएगा। इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, Mu mu dash square minus two mu mu cos theta plus M E square C to the power four H square, ये पूरा अंडर रूट में। अब क्या करेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड से करके जो ये अंडर रूट है उसको हटा देंगे। Squaring both sides, squaring both sides. मैं अभी भी बोल रहा हूँ ये डेरिवेशन आपके किसी काम का नहीं है, पर आपको पता होना चाहिए क्या कैसे चीज़ें हो रही है। हम लोग ये डेरिवेशन आपको कोई IIT-JAM या कोई कॉम्पिटेटिव एग्जाम में डेरिवेशन नहीं पूछेंगे, ये बस एक आपको पता होना चाहिए कि कैसे क्या चीज़ें हो रही है। मैथमेटिकल, जिन लोगों का मैथमेटिक्स कुछ लोग होते हैं बायो वाले, तो उनको ज़्यादा दिक्कत आती है कि कैसे ये पूरा डेरिवेशन हुआ, और आपको पता भी होना चाहिए कि डेरिवेशन कैसे होता है। स्क्वायरिंग बोथ साइड्स करके हम लोग को जो वैल्यू मिलेगा वो क्या होगा, सबसे पहले हमारा जो इस साइड में इक्वेशन है वो पूरा वापस से लिख देता हूँ। Mu minus mu dash plus M E C square by H is equals to under root mu square plus mu dash square minus two mu mu dash cos theta plus M E square C to the power four divided by H square. अब इसमें क्या करें, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, तो क्या हो जाएगा म्यू माइनस म्यू डैश का whole square plus M E square C to the power four divided by H square plus two, क्या होता है ए, इसको मान लीजिए ए और इसको मान लीजिए बी, हमारा कैसा होता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, और क्या होता है A square plus B square plus two A B, तो ये क्या हो जाएगा टू ए बी लिखना है, क्या बाकी है two A B, two into mu minus mu dash into M E C square divide by H is equals to, ये स्क्वायरिंग बोथ साइड्स किया तो ये अंडर रूट क्या हो जाएगा हट जाएगा, तो ये हो जाएगा mu square plus mu dash square minus two mu mu dash cos theta plus M E M E square C to power four H square. तो देख लेते हैं जिसमें कुछ कट रहा है तो काट दीजिए पहले ही, तो हाँ ये कट रहा है, ये दोनों सेम है, ये कट जाएगा। फिर बाकी का हम लोग लिख लेते हैं। अब इसको भी हम लोग ओपन ही कर ही लेते हैं, तो क्या हो जाएगा mu square plus mu dash square minus two mu mu dash plus two mu minus mu cos two mu minus mu dash M E C square divided by H, और यहाँ के साइड हम लोग लिख सकते हैं mu square plus mu dash square minus two mu mu cos theta बहुत ही बड़ा डेरिवेशन है। अब इसमें देख लेते हैं कुछ कट रहा है, हाँ ये mu, mu square plus mu dash square ये भी कट जाएगा, और फिर क्या बचा क्या, two, minus two mu into mu dash, और यहाँ पे बचा two two into mu minus mu dash into M E C square by H. तो इसको हम लोग लिख सकते हैं, इसको हम लोग उस साइड जाने दें क्योंकि ये म्यू और इसको कॉमन ले लेते हैं, तो ये हो जाएगा two mu minus mu dash M E C square divide by H. इसको उस साइड जाने दिया तो इसको कॉमन ले लेंगे, टू म्यू म्यू डैश, तो ये क्या हो जाएगा वन माइनस कॉस थीटा, ये हो गया। हम उसको उस साइड ले लिया, फिर उसमें से कॉमन निकाल लिया। अब टू से टू काट देंगे, टू से टू कट जाएगा तो क्या हो जाएगा, और फिर ये टू से टू काट जाए, फिर ये जो mu into mu into mu dash है उसको इसके नीचे लाने देंगे, तो क्या हो जाएगा mu minus mu dash divided by mu mu dash is equals to H by M E C square one minus cos theta. ये कैसे आया, यहाँ पे जो ये म्यू म्यू डैश है उसको इसके नीचे जाने दिया और जो एच है इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करा और ये जो एम ई स्क्वायर है उसके नीचे आ गया, तो जो हमें इक्वेशन मिला वो ये मिला। अब क्या कर लेते हैं, इन दोनों को डिवाइड कर लेते हैं। डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा, one upon mu dash minus one upon mu is equals to H by M E C square one minus cos theta. मान ये हम लोगों को याद रखना है कि ये थीटा है वो क्या है, एंगल ऑफ स्कैटरिंग है, एंगल ऑफ स्कैटरिंग। ये फाइव भी होता है, किसी किसी बुक में फाइव भी दिया है, तो हम लोगों ने यहाँ पे क्या लिया, फाइव है वो रिकॉइलिंग एंगल लिया है, यहाँ पे हम लोगों ने लिया है जो थीटा है वो क्या है, स्कैटरिंग एंगल है, mu minus one upon mu minus mu dash. अब क्या करते हैं हम लोग दोनों इसमें क्या करते हैं, सी से मल्टीप्लाई करते हैं यहाँ पे जो ये, या फिर हाँ सी से मल्टीप्लाई कर दो, या फिर ये यहाँ से एक सी है उसको यहाँ पे ले जाओ, तो ऐसे लिख सकते हैं C by mu minus C by mu dash minus C divide by mu, ये हो जाएगा H M E C one minus cos theta. हो गया इतना, हो गया इतना। अगर नहीं समझ आया तो आप लोग कमेंट करके बता देना, मैं पूरा एक वीडियो ही बना दूंगा अगर कुछ समझ नहीं आया ना तो आपको। अब आपको पता है ई इज इक्वल्स टू क्या होता है, एच म्यू, एच म्यू, और म्यू को हम लोग क्या लिख सकते हैं, C upon lambda, C upon lambda. अब हम लोगों को यहाँ पे क्या दिया गया, सी अपॉन म्यू, तो लैम्डा की वैल्यू है वही सी अपॉन म्यू, ये क्या हुई लैम्डा की वैल्यू, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं lambda dash minus lambda is equals to H by M E C one minus cos theta. जैसा कि मैंने पहले बताया था लैम्डा डैश माइनस लैम्डा क्या है हमारा जो Compton Shift है उसका वैल्यू, तो वो मैं अगली स्लाइड में आपको अच्छे से लिख के बता देता हूँ। Lambda dash minus lambda H by M E C one minus cos theta. इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, delta lambda, delta lambda H by M E C one minus cos theta. ये हुआ हमारा जो ये, इसके ऊपर क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं, तो आपको ये फार्मूला तो याद रखना ही है, फार्मूले के ऊपर ही क्वेश्चन है, डेरिवेशन कुछ काम का है नहीं। अगर हम लोग मान लें यहाँ पे, अगर हम लोग एक मान के चलें कि जो ये कॉस थीटा है वो जीरो है, कॉस थीटा जीरो, मतलब थीटा कितना होगा, पाई बाय टू या ninety, pi by two ninety, तो ये क्या हो जाएगा, जो लैम्डा की वैल्यू होगी डेल्टा लैम्डा होगा H E by M E C. तो जो इसकी वैल्यू, ये सब क्या है, कांस्टेंट है, mass of electron, speed of light और प्लांक्स कांस्टेंट, इन सब की वैल्यू रख के हम लोग अगर पुट करें तो जो ये वैल्यू मिलती है इसको बोल, ये तो होती है two point four two six into ten raise to power minus twelve metre. और जो ये वेवलेंथ आई इसको बोलते हैं लैम्डा सी, और लैम्डा सी मतलब ये हुआ वेवलेंथ, कैसी वेवलेंथ, कॉम्पटन वेवलेंथ, इसको बोलते हैं कॉम्पटन वेवलेंथ। ये वैल्यू भी आप याद रखना क्योंकि डायरेक्ट इसके बेसिक क्वेश्चन आ सकते हैं। इसके क्या कैसे क्वेश्चन होते हैं कि डी ब्रोगली वेवलेंथ और कॉम्पटन वेवलेंथ इक्वल है, तो फिर ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं। तो आपको ये फार्मूला तो एक याद होना चाहिए और ये कॉम्पटन वेवलेंथ। तो बस आज के वीडियो के लिए इतना ही, थैंक यू.